जय हिंद फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी को Defence Commando चैनल में। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बिहार पुलिस के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। ये 14 दिसंबर की खबर है, जो 14 दिसंबर की जहाँ गर्दनी बाग में अभ्यर्थी पहुँचे थे उससे रिलेटेड जानकारी देना चाहता हूँ कि कितने अभ्यर्थी को बुलाया गया था और कितने पास हुए, कितने असफल हुए, इन सारी जानकारी को देना चाहता हूँ। और दूसरी बात कि थर्ड जेंडर के बारे में भी जानकारी देना चाहता हूँ कि थर्ड जेंडर से रिलेटेड सीएसबीसी ने क्या, मतलब कोर्ट ने क्या सीएसबीसी से आपको मांगा है, क्या जवाब मांगा है, इस सारी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी किए हुए वीडियो को कंटिन्यूअसली देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज तो आपको थर्ड जेंडर के बारे में भी जानकारी दूंगा इस वीडियो में कि थर्ड जेंडर क्या होती है और उसको क्या प्रक्रियाएँ हैं, और टोटली जानकारी मिलेगा गर्दनी बाग में फिर से कैसा कैसा चौदह दिसंबर को क्या क्या मामला सामने उभर के आया है और इसका परिणाम भी क्या मिल रहा है, रोज़ की न्यूज़ के बदौलत परिणाम क्या मिल रहा है, इस सारी जानकारी मैं दूंगा। तो चलिए वीडियो मैं स्टार्ट करता हूं। तो यहाँ पे दिया गया है कि सिपाही बहाली परीक्षा में फिर नौ अभ्यर्थी गिरफ्तार। तो सिपाही बहाली परीक्षा में नौ अभ्यर्थी गिरफ्तार किया गया है। गर्दनी बाग इंटर कॉलेज में आयोजित सिपाही भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा में फर्जी अभ्यर्थियों के खिलाफ पुलिस की कार्रवाई लगातार जारी है। तो इस कड़ी में सोमवार को दक्षता परीक्षा देने आए नौ और फर्जी अभ्यर्थी को गिरफ्तार किया है। इन सभी आरोपितों पर लिखित परीक्षा में अपनी जगह दूसरे को बैठाने का आरोप है। पुलिस के मुताबिक परीक्षा के दौरान जब बायोमेट्रिक जांच कराई गई व उनके इनके कागजातों का सत्यापन किया गया तो मूल कागजात से न तो इनकी फोटो मिली और न ही बायोमेट्रिक अंगूठे का निशान ही मिला। इस फर्जीवाड़े के आरोप में केंद्रीय चयन परिषद की ओर से संबंधित आरोपित आरोपितों के खिलाफ गर्दनी बाग थाने में एफआईआर दर्ज कर सभी अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया गया है। वहीं गर्दनी बाग थाना प्रभारी अरुण कुमार ने बताया कि सोमवार को कुल सोलह सौ अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। तो यहाँ पे रोज जो है सोलह सौ कंटिन्यू अभ्यर्थियों को बुलाया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे देखिए अभी भी वही मतलब औसत है, बारह सौ इकहत्तर अभ्यर्थी पहुँचे, कभी बारह सौ छत्तीस, बारह सौ इकहत्तर, बारह सौ चौरासी इतना ही अभ्यर्थी पहुँच रहे हैं। और इसके दौरान फर्जीवाड़े के आरोप में नौ अभ्यर्थियों को पकड़ा गया। पूछताछ के बाद मंगलवार को सभी को अभ्यर्थियों को जेल भेज दिया गया। ठीक है, तो पूरी अभ्यर्थी जो भी मतलब कैंडिडेट फर्जी थे उनको जेल भेज दिया गया था। बारह सौ इकहत्तर अभ्यर्थी उपस्थित हुए थे। तो मैं आपको इससे रिलेटेड तो जानकारी दे दिया हूँ कि कितने अभ्यर्थी पहुँचे थे और कितने अभ्यर्थी को बुलाया गया था। अब मैं आपको ये जानकारी देना चाहता हूँ कि थर्ड जेंडर क्या होती है और सीएसबीसी से हाई कोर्ट ने क्या जवाब मांगा। जेंडर के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। सिपाही बहाली में थर्ड जेंडर का प्रावधान है या नहीं, बाईस तक दे जवाब।
तो पटना हाई कोर्ट ने राज्य में चल रही सिपाही बहाली मामले में थर्ड जेंडर ट्रांसजेंडर को आवेदन करने के लिए कोई प्रावधान नहीं किए जाने पर सरकार से जवाब मांगा है। कोर्ट ने जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य के गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव से इस संबंध में स्पष्ट रूप से जानकारी मांगी है। कोर्ट ने कहा है कि सचिव कोर्ट को यह बताए कि थर्ड जेंडर के लिए इस नियुक्ति में कोई प्रावधान बनाया गया है या नहीं। यह जानकारी कोर्ट को 22 दिसंबर तक देनी है। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल व न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने बीरा यादव द्वारा दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए सचिव से आगामी 22 दिसंबर तक इस संबंध में हलफनामा दाखिल करने को कहा है। याचिक याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट को बताया गया है कि थर्ड जेंडर को सिपाही बहाली में आवेदन करने के लिए कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है। प्रावधान नहीं होने से थर्ड जेंडर सिपाही पद पर नियुक्ति के लिए आवेदन करने से वंचित हो गए हैं। वहीं राज्य सरकार की ओर से कोर्ट को बताया गया है कि चूँकि यह सरकार का नीतिगत मामला है, इसलिए इस मामले में सरकार का पक्ष जानने के लिए एक समय दिया जाए। इसके बाद अदालत ने संबंधित पक्षों को सुनने के बाद राज्य सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग के और मुख्य सचिव को हलफनामा दाखिल करने को कहा गया है। तो ये थर्ड जेंडर क्या होता है? तो थर्ड जेंडर की बात की जाए तो ये किन्नर की बात की जा रही है, ठीक है। किन्नर यानी कि गे गे लोग जो होते हैं उनको थर्ड जेंडर के रूप में माना जाता है, तो उनको आवेदन करने से वंचित किया गया था। इसके रिलेटेड को हाई कोर्ट ने सीएसबीसी से जवाब मांगा है। और और भी मतलब जानकारी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितनी बार मतलब बिहार पुलिस की स्ट्रिक्ट कदम के बदौलत हर न रोज़ हर रोज़ एक न एक कैंडिडेट जरूर पकड़े जा रहे हैं। नौ, दस, बीस, पच्चीस, पचास ऐसे कैंडिडेट पकड़े जा रहे हैं। तो आपको अगर सही है तो आपको डरने की जरूरत नहीं, आप सी एस बी सी जरूर जाएँ। और इस प्रकार का और भी न्यूज और नोटिफिकेशन पाने के लिए किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स हो तो आपको डरने की जरूरत नहीं, आप कमेंट में मुझे बोले, मैं उसका सॉल्यूशन आपको ज़रूर बताऊंगा। और इस प्रकार का और भी वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहे। जय हिंद, जय भारत।